Drishyam 2 बॉलीवुड की इकलौती ऐसी मूवी है जब मलयालम मूवी का रीमेक होने के बावजूद भी लोग इस फिल्म का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि साउथ की फिल्म का कोई भी रीमेक बॉलीवुड करता है तो यहाँ पे बॉलीवुड को नुकसान ही हुआ है। बीच में विक्रम वेधा का रीमेक किया, पूरी तरह से फिल्म फ्लॉप हो गई। तो अब यहाँ पे drishyam 2 को इतना रिस्पॉन्स कैसे मिलेगा? मिलेगा दोस्तों, इसके पीछे का रीजन है दृश्यम 1। जब दृश्यम 1 फिल्म रिलीज हुई थी तब लोगों को पता ही नहीं था कि ये किसी मलयालम मूवी का रीमेक है। सब लोग यही सोचते थे कि भाई ये ajay devgan की ओरिजिनल फिल्म है। जिस तरीके से फिल्म में मर्डर मिस्ट्री दिखाई गई, जिस तरीके से फिल्म में सस्पेंस दिखाया गया, वो लोगों के लिए एक नई कहानी थी और लोगों को बेहद ज़्यादा पसंद भी आई। तो बस यही रीज़न है जिस वजह से पब्लिक जो है वो drishyam 2 का इंतज़ार कर रही है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मलयालम लैंग्वेज में ये फिल्म ऑलरेडी रिलीज़ हो चुकी है जिसमें मोहनलाल सर ने काम किया है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं drishyam 2 movie के बारे में। दोस्तों drishyam 2 की कहानी वहीं से शुरू होती है जहां पे दृश्यम 1 खत्म हुई थी, यानी कि उस लड़के की लाश को ढूंढने से। तो drishyam 2 की कहानी जो है वो 7 साल बाद से शुरू होती है, यानी कि पुलिस वाले जो है वो 7 साल तक लगातार उस लड़के की लाश को ढूंढने की कोशिश करते हैं, जहां पे विजय सालगांवकर एक केबल ऑपरेटर से एक बहुत ही बड़ा बिजनेसमैन बन चुका है जिसके खुद के कुछ मल्टीप्लेक्स थिएटर है। लेकिन यहाँ पे लोग जो है वो अभी भी उस इंसिडेंट को नहीं भूले। जहाँ से भी विजय सालगांवकर निकलता है बस उस इंसिडेंट को याद करके लोग पीछे बातें करते हैं और पुलिस भी लगातार छिप छिप कर विजय सालगांवकर पे अपनी नज़र बनाए रखी है। फिल्म के स्टार्टिंग के 1 घंटे की कहानी जो वो बहुत ही स्लो चलती है, यानी कि विजय सालगांवकर के आसपास की स्टोरी को क्रिएट करती है। उसके बाद फिल्म में एंट्री होती है akshay khanna की, जहां पे आईजी मीरा देशमुख जो वो अपना जॉब छोड़कर चली जाती है, वहीं पे akshay khanna पोस्टेड हो जाते हैं। तो वैसे में आईजी मीरा देशमुख और akshay khanna जो वो एक दूसरे के फ्रेंड होते हैं, तो वो इस केस को पर्सनली हैंडल करने के लिए लेता है। तो अब यहाँ पे फिर से इंटरोगेशन स्टार्ट हो जाता है विजय सालगांवकर की फैमिली का। फिर से वही बातें शुरू हो जाती है कि 2 अक्टूबर को तुम लोग कहाँ थे, तुम लोगों ने उस बॉडी को कहाँ छिपा के रखा है। तो अब दोस्तों यहाँ से आगे सस्पेंस जो वो स्टार्ट हो जाता है। इसके आगे फिल्म में जितना भी सीन आएगा वो सीन आपको हैरान ही कर देगा। विजय सालगांवकर के दिमाग की आप दाद देंगे और वहां पे तालियां भी बजेंगी। अगर आपने ओरिजिनल drishyam 2 movie नहीं देखी है तो ये फिल्म आपको स्टार्ट से लेकर एंड तक बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज करेगी। और अगर आपने ओरिजिनल drishyam 2 मलयालम वाली अगर फिल्म देखी है तो यहाँ पे आपको ज़्यादा कुछ सरप्राइज नहीं मिलेगा, क्योंकि स्टोरी तो ऑलरेडी आपको पता है। ये फिल्म तो उनके लिए जिन्होंने ओरिजिनल drishyam 2 नहीं देखी है। अगर बात करें फिल्म का सबसे बेस्ट सीन तो वो है कोर्ट रूम का लास्ट सीन, जहाँ पे पूरी फिल्म जो वो एक झटके में घूम जाती है। यानी कि अगर आप ये फिल्म पहली बार देख रहे हो तो आपका दिमाग ज़रूर इसमें घूम जाएगा और वहाँ पे आप ताली बजाने के लिए मजबूर हो जाओगे। बहुत ही बेहतरीन तरीके से फिल्म की स्क्रिप्ट को लिखा गया है। बात करें एक्टर्स की एक्टिंग की तो ajay devgan की साइलेंट एक्टिंग ये उस फिल्म में जान डालती है। और अगर बात करें akshay khanna की एक्टिंग की, तो यहाँ पे ऐसा लगता है कि कहीं ajay devgan को वो अपने एक्टिंग से ना खा जाए, इतना ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने अपने रोल को निभाया है। बस यहाँ पे akshay khanna को और थोड़ा रोल देना चाहिए था जहाँ पे वो अपने आप को और भी ज़्यादा अच्छे से साबित कर पाते। और कुछ भी कहिए, akshay khanna को इस टाइप के रोल्स जो है वो ज़्यादा सूट करते हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से फिल्म को लिखा गया है, फिल्म को प्रेजेंट किया है। जिस तरीके से एक सस्पेंस और एक थ्रिलर मूवी होती है जहाँ पे सीन बाय सीन आपको सस्पेंस और थ्रिल दिखाया जाता है, ठीक उस तरीके से फिल्म को यहाँ पे प्रेजेंट किया है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक ये फिल्म नहीं देखी है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप जाइए और इस फिल्म को थिएटर में देखिए। और अगर आपने ओरिजिनल मलयालम वाली अगर फिल्म देखी है तो कोई बात नहीं, ओटीटी पे ये इस फिल्म का आने का इंतजार कीजिए, फिर देखिए, क्योंकि आपके लिए तो वहाँ पे किसी भी तरीके का सस्पेंस नहीं मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, आपने फिल्म अभी तक देखी है नहीं, अगर देखी है तो आपको कैसे लगी ये आप कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।